Hi guys welcome back to another video. तो आज का इस जो वीडियो में है वो Instant Funding का आपको मैं पे आउट दिखाने वाला हूँ। तो Instant Funding का अकाउंट बहुत दिन हो गए थे, पास हो गया था, लेकिन पे आउट का कुछ सीन चल रहा था क्योंकि फर्स्ट जो मेरा पे आउट था वो रिजेक्ट हो चुका था। तो रिजेक्शन के पीछे का जो रीज़न था वो न्यूज़ ट्रेडिंग थी। तो न्यूज़ ट्रेडिंग वहाँ पे अलाउ नहीं थी, लेकिन जो मेरा टेक प्रॉफिट है वो न्यूज़ ट्रेडिंग की जो एट मिनट की वहाँ पे विंडो है उसमें क्लोज हो गया था, इसकी वजह से वो मुझे पे आउट नहीं मिला था। लेकिन अभी जो सेकंड मैंने फिर से बनाया है तो उसके ऊपर जो अभी मैंने पे आउट रिक्वेस्ट की थी तो उसके बारे में डिटेल में बताऊंगा मैं आपको कि कैसे रिक्वेस्ट की मैंने और कितना टाइम लगा मुझे आने के लिए और मेरा कंप्लीटली एक्सपीरियंस कैसा था Instant Funding के साथ, उसके बारे में इस वीडियो में बात करेंगे। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना। अगर इस चैनल पर नए हो तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लो। आप मेरे डिस्कॉर्ड पे भी ज्वाइन हो सकते हो, टेलीग्राम पे भी फॉलो कर सकते हो, इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हो। अगर आपने डिस्कॉर्ड पे फॉलो किया तो वहाँ पे आपको मेरे सर्वर में कोई भी आपके क्वेश्चंस वगैरह होंगे या बाकी आपको ट्रेडिंग से रिलेटेड चार्ट देखनी होगी तो आप वहाँ पे डिस्कॉर्ड सर्वर पे देख सकते हो। सभी की लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो जल्दी से इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, यहाँ पे आपको काफ़ी इन्फॉर्मेटिव कंटेंट मिलता रहेगा फॉरेक्स से रिलेटेड और प्रॉप फर्म से रिलेटेड। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं बिना किसी देरी के। सो गाइस, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि मेरा एक्सपीरियंस कैसा रहा है Instant Funding के साथ इस अकाउंट के साथ। तो मेरा फिफ्टी थाउजेंड डॉलर का वन स्टेप का अकाउंट था, मतलब फेज वन अकाउंट था। उसको मुझे एक फेज वन को ही पास करना था, लेकिन इनके इन्होंने अभी जो प्लान है इसमें चेंजेस किए, क्योंकि मेरा जो पहले वाला प्लान था जब मैंने लिया था तब उसमें डेली का जो है वो थ्री परसेंट लॉस था और जो मैक्सिमम लॉस है वो टेन परसेंट मिलता था। लेकिन अभी यहाँ पे सिक्स परसेंट है मैक्सिमम लॉस। जो मुझे वहाँ पे टेन परसेंट लॉस मिलता था वो मेरा अकाउंट था फिफ्टी थाउजेंड डॉलर का, और वहाँ पर मुझे टेन परसेंट का प्रॉफिट करना था टारगेट पास करने के लिए, फंडेड होने के लिए। तो मैंने वो लास्ट टाइम ही किया था। उसके जो ट्रेड्स वगैरह है वो समझाए थे मैंने सारे। अगर आपने वो वीडियो भी अगर तक नहीं देखा होगा अभी तक, तो अगर आपको देखना है वो वीडियो तो यहाँ पे आपको डिस्क्रिप्शन में भी लिंक मिल जाएगी और ऊपर आई कार्ड में भी आपको लिंक मिल जाएगी, वहाँ से आप उस वीडियो को देख सकोगे। और नेक्स्ट बात करते हैं अभी हम कि जब फंडेड मेरा फेज वन पास कर लिया मैंने, उसके बाद मुझे फंडेड अकाउंट कितने टाइम के बाद मिला है। तो जैसे ही मैंने फेज वन कंप्लीट कर लिया था तो इनके वेबसाइट पे जैसे ही डैशबोर्ड में आप जाते हो तो प्रोफाइल सेक्शन में आपको केवाईसी का ऑप्शन आता है, आपको केवाईसी कर लेनी होती है। केवाईसी करने के बाद twenty four twenty four hour के अंदर आपका जो राइस का अकाउंट होगा, राइस पे ये आपको एक ये कॉन्ट्रैक्ट भेजेंगे, वो कॉन्ट्रैक्ट वहाँ पे आपको साइन करना होता है। तो राइस पे आपको 24 आवर के अंदर कॉन्ट्रैक्ट आ जाएगा। वो साइन करने के बाद आपको फिर से 24 आवर के बाद आपको आपका जो फंडेड अकाउंट है वो मिल जाता है। मतलब टोटली अराउंड 48 आवर्स आपको लगते हैं, दो दिन लगते हैं फंडेड अकाउंट मिलने के लिए। तो मुझे यहाँ पे कोई भी तकलीफ नहीं हुई। ट्वेंटी फोर फोर्टी एट आवर्स के बाद मुझे फंडेड अकाउंट मिल गया था। फंडेड अकाउंट में ट्रेडिंग भी मैंने स्टार्ट कर ली थी। लेकिन जो मेरा फर्स्ट यहाँ पे प्लेटफॉर्म था वो डी एक्स ट्रेड का प्लेटफॉर्म था तभी, क्योंकि इनके पास सिर्फ एक ही प्लेटफॉर्म था डी एक्स ट्रेड। और अभी इन्होंने काफ़ी अलग अलग प्लेटफॉर्म्स भी ऐड किए यहाँ पे, सी ट्रेडर हो गया या आप ये बोल सकते हैं कि एम टी फाइव भी अभी इन्होंने फिर से लाया है, एम टी फाइव भी यहाँ पे आ चुका है। अगर आपको अकाउंट लेना होगा तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और पिन कमेंट में आपको COUPON CODE मिल जाएगा। आपको सिर्फ COUPON CODE यूज़ करना है। डायरेक्टली आप वेबसाइट पे जा सकते हो इनके और वहाँ पे आप डायरेक्टली परचेस करते टाइम सिर्फ मेरा COUPON CODE यूज़ कीजिए Minded Trader, तो आपको टेन फिफ्टीन परसेंट का इंस्टेंट डिस्काउंट मिल जाएगा। और ये जो फिफ्टीन परसेंट का इंस्टेंट डिस्काउंट है ये सिर्फ इसी महीने के लिए आपके लिए लिमिटेड रहने वाला है, तो जल्दी से इस कोड को आप यूज़ कर सकते हैं अगर आपको परचेस करना होगा तो। तो ये हो गया यहाँ पे कि फंडेड अकाउंट मुझे कैसे मिला। तो फंडेड अकाउंट स्टार्ट करने के बाद डी एक्स ट्रेड में काफ़ी अच्छा मैंने प्रॉफिट भी कर लिया था। मतलब मुझे मेरा जो पहला वाला अकाउंट था, मैंने बोला आपको कि मेरा जो अकाउंट है वो पुराना वाला अकाउंट था, नया वाला अकाउंट नहीं था। अभी इन्होंने जो ड्रॉडाउन है वो स्टैटिक ड्रॉडाउन लाया है, पहले इनके पास स्मार्ट ड्रॉडाउन था। तो स्मार्ट ड्रॉडाउन का क्या था कि उसमें आपको जब आप फंडेड हो जाते हो तो फंडेड अकाउंट में आपको फाइव परसेंट का प्रॉफिट टारगेट करना पड़ता है। उसके बाद जो स्मार्ट ड्रॉडाउन है वो लॉक होता है, उसके बाद ही आप यहाँ पे आपका जो पे आउट है वो रिक्वेस्ट कर पा कर सकते हो। तो ये एक रूल था, तो वो मुझे स्टार्टिंग में पता नहीं था। तो उसके बाद मैंने पहले किया था थोड़ा प्रॉफिट, तो वो एलिजिबल नहीं हो रहा था। उसके बाद मैंने फिर से अच्छे से पढ़ा तो फिर समझ में आया कि फाइव परसेंट का मुझे प्रॉफिट टारगेट करना पड़ेगा, तभी स्मार्ट ड्रॉडाउन लॉक होगा। स्मार्ट ड्रॉडाउन लॉक होने के बाद वहाँ पे मुझे वो पे आउट के लिए रिक्वेस्ट मैं कर सकता हूँ। तो मैंने फाइव परसेंट का प्रॉफिट टारगेट किया था कंप्लीट वहाँ पे, लेकिन वहाँ पे मैंने एक गलती कर दी थी कि यहाँ पे न्यूज़ ट्रेडिंग अलाउ नहीं थी। फोर मिनट और फोर मिनट का टाइम फ्रेम था यहाँ पे न्यूज़ ट्रेडिंग का, मतलब चार मिनट जब हाई इंपैक्ट न्यूज़ होती है उसके चार मिनट पहले और चार मिनट बाद में, ये जो आठ मिनट का टाइम फ्रेम है इसमें आपको ट्रेड एग्जीक्यूट भी नहीं करना होता है और यहाँ पे आपका टीपी या एसएल भी नहीं जाना चाहिए। अगर आपका टीपी यहाँ पे गया तो आपको उसका प्रॉफिट काउंट नहीं होने वाला, इसीलिए आप ये बात ध्यान में रखना। तो यही मेरी एक गलती थी कि मेरा एक प्रॉफिट जो यहाँ पे था, मेरा टोटल जो फाइव परसेंट का प्रॉफिट था वो एक दिन में मैंने काफ़ी अराउंड तेरह परसेंट का एक दिन में ही बना लिया था। मतलब मैं लॉस में था, वो लॉस में ही वो लॉस कवर करके प्लस मैं यहाँ पे प्रॉफिट में चल रहा था, तो वो एक ही दिन में मैंने कर लिया था। तो वो जो सारा प्रॉफिट था वो उसी दिन मैंने जब किया वो न्यूज़ ट्रेडिंग में किया था। तो मेरा जो टीपी है वो न्यूज़ ट्रेड में हिट हो गया था उस एट मिनट के टाइम फ्रेम के अंदर। इसीलिए वो जो मैंने जब पे आउट डाला रिक्वेस्ट, उसके बाद वो रिजेक्ट हो गया, क्योंकि मुझे भी पता ही था कि ये रिजेक्ट होने वाला है, क्योंकि यहाँ पे मैंने न्यूज़ ट्रेडिंग की है, जो रूल यहाँ पे अलाउ नहीं है उसको मैंने यहाँ पे आ, किया, ब्रीच किया। लेकिन यहाँ पे एक अच्छी बात यह है कि अगर आपने न्यूज़ ट्रेडिंग भी की है वहाँ पे आपका टीपी हिट भी हो जाता है तो वो सिर्फ आपको प्रॉफिट नहीं मिलता, आपका जो अकाउंट है वो सेफ रहता है। कई बार हो सकता है कि आपका अकाउंट रीसेट भी हो जाए वहाँ पे, मतलब स्टार्टिंग की जो बैलेंस है वहाँ पे वो फिर से ला सकते हैं। तो यहाँ पे सिंपली वही हुआ था कि मेरा जो न्यूज़ ट्रेडिंग का प्रॉफिट था वो यहाँ से उन्होंने रिमूव करके रीसेट करके दिया था, तो मैंने फिर से वही से स्टार्ट करके फिर से यहाँ पे फाइव परसेंट का प्रॉफिट जनरेट किया विदाउट न्यू न्यूज़ ट्रेड करके। तो उसी प्रॉफिट को आज मैं रिक्वेस्ट करने वाला हूँ और देखते हैं हम कि कितने टाइम में हमें ये प्रॉफिट आता है। तो मेरा सिंपली बताऊंगा तो सारा जो एक्सपीरियंस है अभी तक का तो काफ़ी अच्छा रहा है, Instant Funding के साथ कोई इशू नहीं आया। और कोई इशू भी आता है तो ये ईमेल आप इनसे कर सकते हो, ईमेल पे भी आपके जो इश्यूज होंगे वो सॉल्व कर देते हैं। नहीं तो आप इनके डिस्कॉर्ड सर्वर पे भी ज्वाइन हो सकते हो, वहाँ पे भी आपको कोई भी अगर यहाँ पे आपको दिखेगा कि कोई भी इशू वगैरह होगा तो आप वहाँ पे भी पूछ सकते हो, या नहीं तो मेरे डिस्कॉर्ड सर्वर पे भी आप पूछ सकते हो, वहाँ पे मॉडरेटर्स वगैरह भी है, वो आपको उसका रिप्लाई दे देंगे। सो, चलिए अभी हम डैशबोर्ड पे जाते हैं और हमारा जो पे आउट है वो रिक्वेस्ट कर लेते हैं।
सो गाइस यहाँ पे दो एक्टिव अकाउंट दिख रहे होंगे क्योंकि फेज़ वन जो यहाँ पे था वो मैंने पास कर लिया था जो फिफ्टी फिफ्टी थाउजेंड डॉलर का था। तो वो फेज़ वन पास करने के बाद फिर भी वो एक्टिव दिखाता है। तो अभी जो इसका फंडेड अकाउंट है वो मैं अभी यहाँ पे उसका डैशबोर्ड ओपन कर लेता हूँ। तो ये मेरा डैशबोर्ड है यहाँ पे और यहाँ पे आप अभी इक्विटी देख सकते हो कि बैलेंस इसका कितना है, fifty two thousand five hundred and seventy six यहाँ पे दिख रहा होगा आपको। तो वो दोनों इसका जो बैलेंस है अमाउंट इक्विटी भी देख सकते हो और अभी अकाउंट जो है वो भी एक्टिव है यहाँ पे देख सकते हो आप। और यहाँ पे चैलेंज की डिटेल्स थी मेरी कि यहाँ पे देखिए मिनिमम ट्रेडिंग डेज ज़ीरो थे, डेली लॉस जो है वो थ्री परसेंट का था, मैक्सिमम टेन परसेंट का। और यहाँ पे अभी आप ग्राफ भी देख सकते हो कि ग्राफ में भी अपर की साइड में दिख रहा होगा। और नीचे इसके ऑब्जेक्टिव्स वगैरह भी है वो भी देखिए। ट्रेडिंग की स्टैटिक्स देख लीजिए यहाँ पे कि मैंने टोटल कितने दिन ट्रेड किए और यहाँ पे नंबर ऑफ ट्रेड्स कितने थे। तो मेरे नंबर ऑफ ट्रेड जो है वो आठ ट्रेड थे इस अकाउंट पे, क्योंकि यहाँ पे मर्ज हुआ है अकाउंट, मतलब शिफ्ट किया है दूसरे प्लेटफॉर्म पे, इसीलिए वो फिर से रीसेट हो चुका है। और यहाँ पे विन उसमें से छः थे और जो लॉस थे वो दो ट्रेड थे यहाँ पे। टोटल मेरी इक्विटी कितनी है अभी यहाँ पे आप देख सकते हो। और नीचे ये बाकी सारे ट्रेड थे, अभी जो मैंने आठ लिए थे वो आठ सारे ट्रेड यहाँ पे है। तो आप इन ट्रेड्स को भी देख सकते हो कि कैसे यहाँ पे मैंने लिए थे, क्या क्या लिए थे, वो सारे ट्रेड एक एक करके आप यहाँ पे देख पाओगे। तो ये मेरा डैशबोर्ड है यहाँ पे कि यहाँ पे अकाउंट का सारा डिटेल्स था। तो अभी हम देखते हैं कि हमारा विड्रॉ करना है हमें, तो विड्रॉल में जाते हैं हम यहाँ पे। तो विड्रॉल में आप यहाँ पे देख सकते हो अभी कि यहाँ पे जो अवेलेबल प्रॉफिट कितना है मेरा वो सभी यहाँ पे दिखा रहा है कि जो टोटल अकाउंट मैंने प्रॉफिट किया था वो twenty five hundred seventy six point thirty dollar का यहाँ पे मैंने टोटल प्रॉफिट किया था यहाँ पे। और जो मेरा एटी परसेंट का यहाँ पे प्रॉफिट स्प्लिट आता है जो बाय डिफ़ॉल्ट इनका मिलता है, और यहाँ पे इसमें से मुझे कितना मिलने वाला है two zero six one point zero four, तो इतना मेरे अकाउंट में प्रॉफिट आना चाहिए। तो यहाँ पे अभी रिक्वेस्ट विड्रॉल की जो बटन है वो भी यहाँ पे एक्टिव हो चुकी है क्योंकि एलिजिबल डेट आ चुकी है, पच्चीस तारीख को ही था मेरा, तो अभी आज एलिजिबल हो चुका है। तो यहाँ पे अभी हम हमारा जो पे आउट है वो यहाँ पे रिक्वेस्ट करते हैं। तो यहाँ पे हमें अमाउंट डालनी होती है कि कितना हमें निकालना है। तो अभी मैं यहाँ पे डालने वाला हूँ कि two five seven six point three zero, तो जितना मुझे निकालना है। तो मैं यहाँ पे टोटल मेरा प्रॉफिट निकालना चाहता हूँ, तो वो टोटल मैंने यहाँ पे डाल दिया। और यहाँ पे विड्रॉल के मेथड जो है इनके पास एक ही है राइस, तो राइस सिलेक्ट कर ली। उसके बाद यहाँ पे आपको ईमेल वही डालना है जो राइस पे आपको जिस पे पेमेंट चाहिए और आपने कॉन्ट्रैक्ट साइन किया होगा वही। तो यहाँ पे मैंने राइस की पेमेंट मेथड सिलेक्ट कर ली थी, ईमेल यहाँ पे डाल दिया था। और यहाँ पे नीचे आप देख भी सकते हो कि प्रॉफिट शेयर कितना मिलने वाला है आपको, और बाकी की डिटेल्स यहाँ पे नीचे लिखी हुई आएंगी कि आपका अभी जो मैक्सिमम ड्रॉडाउन है वो कहाँ पे सेट होगा या आपकी इक्विटी बैलेंस कहाँ पे आएगा, वो सभी यहाँ पे आपको दिख जाएगा। तो यही सब इनकी तरफ से अच्छा एक मतलब दिख जाता है कि यहाँ पे हमें पता चल जाता है कि नेक्स्ट हमारा विड्रॉ होने के बाद कितना होने वाला है। तो इतना अभी हम इसे रिक्वेस्ट कर लेते हैं। तो जो सबमिट बटन है उस पर अभी हम क्लिक कर लेते हैं। सो लोडिंग हो रहा है, सक्सेस दिख रहा है अभी यहाँ पे। तो हमारी जो विड्रॉल रिक्वेस्ट है वो यहाँ पे हंड्रेड परसेंट सक्सेसफुली हो चुके हैं, इसका मेल भी मुझे आ चुका है और यहाँ पे अभी वो पेंडिंग दिखा रहा है। क्लाइंट का पे आउट कितना आने वाला है वो भी यहाँ पे देखिए, सब डिटेल यहाँ पे उन्होंने दी है। और यहाँ पे स्टेटस आ गई, अगर आप देखोगे तो स्टेटस जो है वो पेंडिंग है। तो अभी हम देखते हैं कि कितना टाइम लगता है हमें आने के लिए। तो अभी ये सुबह मैं साढ़े छः बजे के अराउंड, पौने सात बजे के अराउंड ये रिक्वेस्ट कर रहा हूँ पे आउट में। तो यहाँ पे आप टाइम भी देख सकते हो, दिख रहा होगा छः बज के अड़तीस मिनट हो गए थे। तो तब मैंने इससे रिक्वेस्ट किया था पे आउट को। तो अभी हम देखते हैं कि कितना टाइम लगता है हमें ये पे आउट हमारे राइज अकाउंट में आने के लिए। तो राइज अकाउंट पे ये इनविटेशन नहीं सेंड करेंगे क्योंकि इन्होंने लास्ट टाइम ही सेंड कर दिया था। तो अभी डायरेक्टली हमारे राइज अकाउंट में पैसे क्रेडिट होने चाहिए। तो वो कब होते हैं वो उसके बारे में भी अभी आपको मैं बताऊंगा। तो चलिए वेट करते हैं थोड़ा सा कि कब तक हमें हमारा पे आउट आ जाता है।
Five hours later.
So guys pay out जो है वो मेरा आ चुका है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये इनका मैसेज आ गया है। तो ये देखिए सुबह छः बज के thirty seven minute A M पे नहीं है, ये सुबह मैंने ये किया था, रिक्वेस्ट किया था। यहाँ पे देखिए dear Akshay congratulation you have requested your pay out यहाँ पे लिखा था। और मेरा जो अमाउंट था वो देखिए कितना था कि twenty five hundred seventy six point thirty dollar यहाँ पे मेरा अमाउंट था। तो ये मैंने कितने बजे रिक्वेस्ट किया है वो आपको मैंने दिखा दिया। तो अभी ये और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि दो बजे ये मेरा जो पे आउट है वो आ चुका था। तो दो बजे आप यहाँ पे देख सकते हो कि कितना मुझे पे आउट था। यहाँ पे ये ईमेल ज़रा अलग है, यहाँ पे भी देखिए dear Akshay congratulations your pay out has been approved. तो यहाँ पे अप्रूव का ये ईमेल आया था और इसका स्क्रीनशॉट डालना होता है, मैंने डाला भी है इनके वेबसाइट इस पर डिस्कॉर्ड सर्वर पे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मुझे जो मेरा पे आउट था वो रिक्वेस्ट यहाँ पे उन्होंने अप्रूव कर दिया और वो आज। तो ये आने के बाद देखिए राइस पे पे मैंने बोला था कि राइस पे आया है। तो यहाँ पे अभी एक बार फिर से रिफ्रेश करके दिखाता हूँ, मतलब आपका ज़रा डाउट क्लियर हो जाए कि ये स्क्रीनशॉट वगैरह तो नहीं। तो इसे देखिए अभी मैंने रिक्वेस्ट कर लिया, ये रिफ़्रेश कर लिया और आप देख सकते हैं कि अक्षय नानोटकर यहाँ पे लिखा भी है नेम, ये मेरा ही अकाउंट है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे टोटल बैलेंस कितना दिखा रहा है, two thousand sixty one dollar point zero four cents यहाँ पे आपको दिखा रहा है। तो ये मुझे पहले ही आ चुका दो बजे। तो ये आने के बाद इनवॉइस भी यहाँ पे दिखता है। तो इनवॉइस में भी आप देख सकते हैं कि यहाँ पे इनकी तरफ से आ चुका था। और भी अगर आपको देखना है तो नीचे भी देखते ट्रांजेक्शन्स में, तो ट्रांजेक्शन्स में देखिए एस एल ओ लिमिटेड आया है। तो ये जो Instant Funding की तरफ से अगर आपको आएगा तो यहाँ पे ये नाम लिखा होगा एस एल ओ लिमिटेड। तो यहाँ से ये मुझे आ गया था। तो कितने बजे आया वो भी यहाँ पे दिख रहा है कि दो बज के छः मिनट पे यहाँ पे मुझे आ चुका था। तो दो बज के छः मिनट पे इन्होंने पहले ट्रांसफ़र किया, उसके बाद दो बज के आठ मिनट पे मुझे वो मेल आ चुका था। तो हाँ, इनकी तरफ से अच्छा है ये, मतलब पे आउट जो है काफ़ी अच्छा मुझे इनकी तरफ से जो भी इनका सपोर्ट वगैरह है वो अच्छा लगा है और कोई ज़्यादा तकलीफ़ हुई नहीं मुझे यहाँ पे। अगर आपको भी अकाउंट लेना होगा तो आप मुझे आ, मेरा जो कोड है वो सिर्फ यूज़ कर सकते हो, उससे आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। Minded Trader, ये सिर्फ आपको कोड यूज़ करना है। इस कोड को जब आप इनके वेबसाइट पे यूज़ करोगे कोई भी अकाउंट परचेस करने के लिए तो आपको फ्लैट यहाँ पे फिफ्टीन परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा। वो जो डिस्काउंट है वो सिर्फ इसी महीने के लिए लिमिटेड है, उसके बाद वो एंड हो जाएगा, उसके बाद सिर्फ आपको टेन परसेंट का मिलेगा। अगर आपको परचेस करना है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और पिन कमेंट में मैं लिंक दे दूँगा, उस लिंक से जाइए और वहाँ पर मेरा कोड यूज़ कीजिए और परचेस कीजिए। और आपको कैसा लगा ये वीडियो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और आपको कैसी लगी इनकी सर्विस, अगर किसी ने ट्राई की होगी तो वो भी आप आपका जो एक्सपीरियंस रहा है वो कमेंट बॉक्स में शेयर कर सकते हैं। तो मेरा तो एक्सपीरियंस अच्छा रहा था और मेरा पे आउट भी आ चुका है इनकी तरफ से। वीडियो कैसा लगा गाइस मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लो। और भी आपको कौन से टॉपिक पे वीडियो चाहिए मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा, उनके ऊपर मैं वीडियो बनाने का ट्राई करूंगा। और आपको फ्यूचर्स ट्रेडिंग सीखनी है क्या, फ्यूचर्स प्रॉफर्म के बारे में भी आपको बताना है क्या, अगर आपको उनकी भी कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए होगी तो उसके रिलेटेड मैं वीडियो बनाऊँ या नहीं बनाऊँ, इसके लिए आप मुझे कमेंट बॉक्स में ओपिनियन आपका जरूर दें। और वीडियो को लाइक करना मत भूलना। और अगर आपने अभी तक डिस्कॉर्ड पे मुझे फॉलो नहीं किया, डिस्कॉर्ड सर्वर ज्वाइन नहीं किया, हमारा इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया, तो आप बहुत बड़ी गलती कर रहे हो। जल्दी से वहाँ पे फॉलो कर लो। आपको जल्दी से डेली से डेली अपडेट आपको मिलते रहेंगे। क्या मैं ट्रेड वगैरह लेता हूँ उनसे रिलेटेड भी आपको वहाँ पे अपडेट्स मिलते रहेंगे। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, good bye.
And a hundred on some shoes, yeah.
Hey.
I always didn't have to have the fool, yeah. Got a hundred on these watches, then I do, yeah.
Hey.
I do it every time that I can fool, yeah. Get my money's in the class and you don't do, yeah. Make a Rigo is the best, so you know who, yeah.
Yeah.
I don't even know the price of who be bad, yeah. Who be bad in the class and who got go to this class.